studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों फाइनली केंद्र सरकार ने बड़ा कदम लेते हुए जो कोचिंग सेंटर्स हैं उनके लिए नए नियम जारी किए हैं। देखिए काफ़ी सारे बदलाव किए जा रहे हैं यहाँ पर, और स्पेशली कई बार आपको सुनने को मिलता होगा कि आग लग गई कोचिंग सेंटर में, वहां से बच्चे जो हैं ऊपर से कूद रहे हैं। कई इंसिडेंट सामने आया था, दिल्ली में भी सामने आया और कुछ समय पहले मुझे याद है गुजरात के अहमदाबाद में भी एक ऐसा इंसिडेंट सामने आया था, बहुत ही भयानक। तो यहाँ पर उन सारी चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए और साथ ही साथ जो कोचिंग सेंटर्स हैं उनकी जो मनमानी है, जो जिस तरीके से फीस लिए जाते हैं बड़े स्तर पर लाखों रुपए लिए जाते हैं, उन सबको रोकने के लिए कई सारी चीज़ें की जा रही हैं। और इससे भी ज़्यादा मैं आपको बता दूं, यहाँ पर एक एग्जिट पॉलिसी भी सरकार ने अनाउंस किया है कि अगर मान लो कोई बच्चा है, अगर वो पढ़ाई कर रहा है, बीच में अगर उसको छोड़कर जाना पड़ा तो उस केस में क्या उसका फीस रिफंड होगा कि नहीं होगा। और इसके अलावा यहाँ पर ऐसे कौन से बच्चे हैं जो कोचिंग सेंटर्स ज्वाइन कर सकते हैं, काफी सारी नई चीजें आपको पता चलेंगी। ये आप देख सकते हो, ministry of education issues guidelines for coaching centres and prohibits intake of students below 16 years. तो इसके बारे में डिटेल से जानेंगे क्या क्या बदलाव होने जा रहे हैं, कब तक ये इंप्लीमेंट होगा, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं और एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर पूरी आपको तैयारी कराई जाए, तो हमारा जो फाउंडेशन बैच है जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ कराया जाता है। अगेन यहां पर मैं मेंशन करना चाहूंगा at a very affordable rate यहां पर पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी, पर्सनल मेंटर अलॉट किया जाता है, ये सारे फीचर्स जो आपको दिए जाते हैं वो हमारे द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं। तो इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जा सकते हैं, कमेंट सेक्शन में भी लिंक है, और यूज करना है आपको कोड ANKITLIVE checkout के समय, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और इस साल का अगर आप प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं तो हमारा SIP plus वाला प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको प्रीलिम्स क्रैक करने में आसानी हो। और इसके साथ साथ अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी MCQs हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, आपको पता है पहले ये HRD ministry हुआ करता था, तो उसके अंदर जो डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, उनके द्वारा यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया है guidelines for registration and regulation of coaching centre 2024। और इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, मेन ऑब्जेक्टिव है, वो ये है कि एक ऐसी पॉलिसी बनाना, फ्रेमवर्क बनाना ताकि कोचिंग सेंटर्स का रजिस्ट्रेशन, रेगुलेशन सब कुछ हो सके। यहां पर मिनिमम स्टैंडर्ड जो रिक्वायर्ड होना चाहिए उस कोचिंग सेंटर को ऑपरेट करने के लिए वो यहां पर लाया जा सके, और साथ ही साथ जितने भी स्टूडेंट्स एनरोल कर रहे हैं अपने आप को कोचिंग सेंटर में, उनका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट किया जा सके। और इसके साथ साथ यहां पर जो फोकस है वो को करिकुलर एक्टिविटीज, जैसे कि पूरा होलिस्टिक डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं तो वो सारी चीजों को एनकरेज किया जाए। यहां पर जो कैरियर गाइडलाइंस हैं, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग है, जो बेसिकली स्टूडेंट की मेंटल वेलबींग की हम बात करते हैं ना, उन सारे चीजों का ख्याल रखते हुए ये रूल्स रेगुलेशंस लाए गए हैं। ये इतना मायने क्यों रखता है? देखो मायने इसीलिए रखता है क्योंकि आज की डेट में स्पेशली भारत के अंदर जो अनरेगुलेटेड तरीके से प्राइवेट कोचिंग सेंटर्स चल रहे हैं वो बहुत भयानक है। मतलब जिस तरीके से फीस वसूला जाता है स्टूडेंट से बड़े स्तर पर, जिसकी वजह से आपने देखा होगा स्टूडेंट्स के दिमाग पर बहुत असर होता है। कोई गरीब परिवार से लोअर मिडिल क्लास से अगर कोई कोचिंग लेना चाहता है तो घर से कैसे जैसे कर कर फीस जमा करता है और यहाँ पर उसको जो क्वालिटी अगर वो नहीं मिलती है तो कई बार वो सुसाइड की तरफ भी कदम उठा लेते हैं। यहाँ पर कई प्रकार की जो गलत चीज़ें, मैल प्रैक्टिसेस की जाती हैं, उन सबको रोकना ये कई बार सामने आया है और कई बार मीडिया में इसके बारे में चर्चा भी हुई है, पार्लियामेंट के अंदर डिस्कशन हुआ है, डिबेट्स हुआ है और इसी की वजह से ये जो गाइडलाइंस है वो बहुत मायने रखता है। देखिए, मैं यहाँ पर जो नए रूल्स हैं उसके बारे में बताऊं उसके पहले एक कोचिंग सेंटर हम किसे कहेंगे ये भी जानना बहुत जरूरी हो जाता है। मान लीजिए अगर कोई 10 बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, आप मोहल्ले में घर पर किसी 10 बच्चे को बुला रहे हो और उसको पढ़ा रहे हो, क्या वो कोचिंग सेंटर कहलाएगा? ऐसे नहीं है। देखो, यहाँ पर जो गाइडलाइंस जारी किए गए हैं उसके हिसाब से coaching centre includes a centre, एक जगह जो कि रन किया जाता है, एडमिनिस्टर किया जाता है बाय एनी पर्सन, वो किस चीज के लिए? To provide coaching for any study program. मतलब भारत में पढ़ने के लिए किसी भी प्रकार का प्रोग्राम अगर आप लेकर आए हो, कोचिंग लेकर आए हो, चाहे वो एकेडमिक पर्पस से हो या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हो, UPSC से रिलेटेड मतलब कोई भी तरह का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हो, एकेडमिक सपोर्ट हो गया, इस तरह की चीजें जो स्टूडेंट्स को दी जाती हैं, जो स्टूडेंट्स स्कूल्स में हैं हो, कॉलेजेस में हो, यूनिवर्सिटी लेवल पर हो, जैसे भी हो। और साथ ही साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अंदर वो है मोर देन 50 स्टूडेंट्स। मतलब कि अगर उस जगह पर कोचिंग दी जाती है 50 से ज्यादा स्टूडेंट्स को तो ही उसको कोचिंग सेंटर कहा जाएगा, तो वो इसके दायरे में आएंगे। ये डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए। तो अब कोचिंग सेंटर्स के लिए क्या क्या नए रूल्स रेगुलेशंस लाए गए हैं हम देख लेते हैं। सबसे पहला रजिस्ट्रेशन ऑफ कोचिंग सेंटर, मतलब जितने भी इस तरह के कोचिंग सेंटर्स हैं उनको अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा लोकल जुरिस्डिक्शन, मतलब जो भी राज्य सरकार में है, जिस भी राज्य में है वो, तो लोकली यहाँ पर जो भी नियम कानून है जहां पर भी उनको रजिस्ट्रेशन करना है उनको रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। और अगर वो रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पर जो भी फॉर्म्स हैं, फीस है, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, वो सारी चीज़ें उनको जमा करनी पड़ती हैं। और इसके साथ साथ एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपने देखा होगा आजकल क्या हो गया है कि एक कोचिंग सेंटर के बहुत सारे ब्रांचेस सामने आ गए हैं, 1 2 4 5 6, कई जगह ब्रांचेस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि उस कोचिंग सेंटर का जो हेडक्वार्टर है उसने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लिया तो ऑटोमेटिकली सारे ब्रांचेस का भी रजिस्ट्रेशन हो गया, ऐसा नहीं है। हर एक ब्रांच अपने आप में सेपरेट एंटिटी के तौर पर देखा जाएगा, मतलब हर एक ब्रांच को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला तो ये कदम हो गया। फिर दूसरा यहां पर यह है कि कौन से बच्चे कोचिंग ले सकते हैं, जो कोचिंग सेंटर है वहां पर क्या हर प्रकार के बच्चे आ सकते हैं। देखो यहां पर एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया गया और वो ये है, कोई भी बच्चा बिलो 16 इयर्स ऑफ एज, मतलब अब क्या होगा, 16 साल से नीचे के बच्चे कोचिंग यहां पर नहीं ले सकते, और वो डेफिनेशन के तहत मैंने आपको बताया। अब देखो एक्चुअल में ये कितना इंप्लीमेंट हो पाता है, नहीं इंप्लीमेंट होता है, हो पाता है वो तो समय बताएगा, लेकिन जो रेगुलेशंस जारी किए गए हैं उसमें यहां पर साफ साफ लिखा है students below the age of 16 are not permitted for enrolment. और साथ ही साथ यहां पर यह कहा गया है they are allowed only after completion of secondary school examination. मतलब कहीं ना कहीं इशारा यह है कि अगर आपने 10th पास कर लिया तो उसके बाद ही यहां पर आप कोचिंग ले सकते हो। मतलब 16 साल के ऊपर की उम्र के बच्चे जो है वही यहां पर कोचिंग ले सकते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। फिर दूसरा यहां पर मार्केटिंग स्टैंडर्ड को लेकर, और मैं समझता हूं ये बहुत जरूरी था, यहां पर कोचिंग सेंटर को बोला गया है कि आप मिसलीडिंग जो प्रॉमिस है, कई बार यहां पर कहा जाता है कि हम आपको गारंटीड मार्क्स दिलाएंगे, गारंटीड आपको रैंक दिलवाएंगे, टॉप 100 में आप आ जाओ। इस तरह की चीजें यहां पर आप नहीं कर सकते ताकि आप पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट कर सकें। इस तरह की कई बार चीजें की जाती हैं। यहां पर जो ट्रांसपेरेंसी है उसके ऊपर एम्फेसाइज किया गया है और कहा गया है कि आपको अपने वेबसाइट पर जो भी इंफॉर्मेशन है, चाहे वो ट्यूटर से रिलेटेड हो, उनकी क्वालिफिकेशन, कोर्सेज क्या हैं, करिकुलम डिटेल हो गया, कब तक वो कोचिंग दिया जाएगा, 4 महीना, 5 महीना, 6 महीना, हॉस्टल फैसिलिटीज, फीस, जितनी भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी। देखो हॉस्टल कई बच्चे होंगे शायद उनको पता नहीं, बट जैसे कि आप अपने आसपास तो कोचिंग अगर जाते होगे, लेकिन हॉस्टल क्या है, स्पेशली जैसे कोटा हो गया, मेडिकल की पढ़ाई के लिए, इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए कई बार जाते हैं ना बच्चे, बहुत सारे बच्चे जाते हैं, तो वहाँ पर भी जो कोचिंग इंस्टीट्यूशंस हैं वो हॉस्टल की फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं। तो वो सारी जानकारी ट्रांसपेरेंट तरीके से उनको वेबसाइट पर डालनी होगी। अब दूसरा है यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर, अगेन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था और इसके लिए गाइडलाइंस में देखिए कोई स्पेसिफिक फीस नहीं लिखा गया है, लेकिन हाँ एक जनरल चीजें लिखी गई हैं, वो ये है कि tuition fees for various courses must be fair and reasonable with detailed receipts provided. देखो अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मतलब मान लीजिए अगर एक मार्केट रेट है किसी भी चीज का, एक कोर्स है जहां पर 10,000 है, 15,000, 20,000, 11th की पढ़ाई, 12th की पढ़ाई, या फिर जिस भी चीज़ के लिए जो फीस लिया जा रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वो रीजनेबल होना चाहिए और फेयर होना चाहिए। आप ये नहीं कह सकते हम 1 लाख रुपए लेंगे एक पर्टिकुलर 2-4 महीने के ड्यूरेशन के उसके लिए, राइट। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पर नहीं हो सकती हैं। और साथ ही साथ जो एक प्रॉस्पेक्टस होता है उसके अंदर जितनी भी चीज़ें डिस्प्ले की जानी है वो होगा, इंफॉर्मेशन होना चाहिए कोर्स से रिलेटेड उस प्रॉस्पेक्टस में, ड्यूरेशन, क्लासेस, ट्यूटोरियल्स, ये जितनी चीज़ें हैं, एग्जिट पॉलिसीज वगैरह, वो सब होना चाहिए। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये एग्जिट पॉलिसी क्या है। देखो अगेन यहाँ पर एक बड़ा बदलाव करते हुए गाइडलाइंस में ये लिखा गया है कि अगर कोई भी स्टूडेंट बच्चा अगर मिड कोर्स विड्रॉल करता है, मतलब उसने कोचिंग ले लिया, फीस जमा कर दिया, और आपने कई बार देखा होगा कि जब आप एक बार फीस जमा कर दिए तो कोचिंग सेंटर्स का यही कहना होता है कि वो रिफंडेबल नहीं है। तो यहां पर यह बोला गया है कि that should be refundable on pro rata basis. अब प्रो रेटा का मतलब यह हो गया कि मान लीजिए जो कोचिंग, जो कोर्स का जो ड्यूरेशन था वो 4 महीने का था, मान लो 4 मंथ्स का था, और यहाँ पर बच्चे ने 1 महीने का कोचिंग लिया और उसके बाद उसने छोड़ दिया, तो उस केस में बाकी के 3 महीने का उसको रिफंड मिलना चाहिए विद इन 10 डेज। मतलब 4 महीने का और उसने 1 महीना किया, मतलब उसने 1/4, और मान लो उसने 10,000 पे किया है तो 10,000 पे किया और उसने 1 महीने की कोचिंग ली है, मतलब 2,500 रुपये उसका काट लो और बाकी का 7,500 रुपये उस बच्चे को लौटा दो, ये यहां पर बोला गया है। और एनी फी, और साथ ही साथ ये भी बोला गया है कि किसी भी कोर्स के दौरान आप फीस इंक्रीज नहीं कर सकते। मान लो आपने 10,000 ले लिया और आप उसको कह दो कि नहीं, यहाँ पर अगर आपको कोचिंग लेनी है तो 2,000 और जमा करना पड़ेगा, हमारा फीस बढ़ गया है, बीच में आप नहीं कह सकते। और साथ ही साथ यहाँ पर चाहे हॉस्टल रिलेटेड चार्जेस हों, कोर्स रिलेटेड चार्जेस हों, उन सब पे ये अप्लाई होता है। तो अगेन बड़ा कदम लिया जा रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट, और मैं समझता हूं कि यहां पर यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। यहां पर कोचिंग सेंटर्स को देखिए, अब ठूस के आपको बच्चों को एक जगह पर नहीं रखना है, ठीक है। कई बार कई कोचिंग सेंटर्स में I am sure आपने देखा होगा, मतलब बच्चे सट सट के आपस में जगह है नहीं वहां पर चेयर रखने की, या फिर तो बच्चों को इतना ज़्यादा एक क्लोज स्पेस में रखा जाता है जो कि बहुत डेंजरस होता है। कई बार इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है, आग लग जाती है, तो बच्चे एग्जिट कैसे करेंगे, निकलेंगे कैसे उस क्लासरूम से, तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। और देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है रूल्स में, coaching centre must allocate a minimum of 1 square metre per student in each class. हर एक क्लास में अगर मान लो 50 स्टूडेंट है तो हर एक स्टूडेंट को कम से कम 1 स्क्वायर मीटर स्पेस मिलना चाहिए, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपको उतना बड़ा स्पेस होना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि स्पेस है 50 बच्चे का और आप वहां पर डाल रहे हो 200 बच्चे, 250 बच्चे। कई बार होता है ऐसा, पीछे पीछे खड़े होकर बच्चे कई बार क्लास लेते हैं, तो वो चीज़ें नहीं होना चाहिए। इसके अलावा फायर सेफ्टी और बिल्डिंग कोड्स, ये सारी चीज़ें आपको ऑब्टेन करना है। जो सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं वो बहुत कंपलसरी हैं। Proper electrification, ventilation, lighting arrangement, ये सारे जो रूल्स हैं वो आपको फॉलो करने होंगे। और हर एक कोचिंग सेंटर में यहाँ पर जो सीसीटीवी कैमराज हैं वो वहाँ पर लगाना होगा with medical assistant and first aid kit जो भी वहाँ पर है। अब यहाँ पर स्टडी आवर्स की जहाँ तक बात है, कई बार ये भी देखा गया है कि स्कूल्स के दौरान जो स्कूल्स की टाइमिंग है उसके दौरान यहाँ पर कोचिंग के दौरान क्लासेस रखा जाता है, जो कि अब नहीं होना चाहिए। मतलब classes should not coincide with school hours to ensure regular attendance. मतलब बच्चे के लिए सबसे पहला जो प्राइमरी चीज है वो क्या है, वो है स्कूल में जाना, स्कूल में जाकर पढ़ाई करना। फिर उसके बाद जो टाइम मिलता है उसी समय आप कोचिंग का टाइमिंग रख सकते हो, आप स्कूल आवर्स के दौरान नहीं रख सकते। यहाँ पर जो करिकुलम टाइम टेबल है that should allow students to relax and मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि बच्चा जो है वो रिलैक्स भी कर सके। ऐसा नहीं हो कि स्कूल से आया तुरंत भाग कर कोचिंग जाओ और लगातार 9 बजे तक कोचिंग ही कर रहा है, वो सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और साथ ही साथ जो वीकली ऑफ है स्टूडेंट्स के लिए और ट्यूटर्स के लिए, दोनों के लिए मैंडेटरी किया है सरकार ने कि वो मिलना ही चाहिए। और क्लास का जो साइज है that should align with maintaining a healthy teacher student ratio. मतलब अगर मान लो एक टीचर है और वहां पर आप 500 बच्चे ले आ रहे हो, तो is it possible कि वो एक टीचर 500 बच्चों के ऊपर ध्यान दे पाएगा? It is not healthy, right. तो इसको ध्यान में रखते हुए यहां पर आपको कदम लेना है, ऐसा सरकार ने बोला है। और साथ ही साथ कंप्लेन मैकेनिज्म। अब देखिए यहां पर कंप्लेन कहने का मतलब जो स्टूडेंट्स हैं, जो पेरेंट्स हैं, उनको कुछ शिकायत हो सकती है कोचिंग से रिलेटेड, ठीक है, कोचिंग सेंटर को लेकर, तो वो भी कंप्लेन कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो कोचिंग सेंटर है उनको भी कई बार शिकायत होती है पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के ऊपर, तो वो यहाँ पर जो भी शिकायत है तो वो लोकली यहाँ पर जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उस राज्य के अंदर उनको यहाँ पर करना होगा। और सरकार ने कहा है कि 30 डेज के अंदर, 30 दिन के अंदर उनकी जो शिकायत है उसको रिजॉल्व किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर इंक्वायरी कमेटी भी स्टैब्लिश की जा सकती है ताकि यहाँ पर जो भी शिकायत दर्ज की गई है उसको रिजॉल्व किया जा सके। और यहाँ पर पेनल्टी की अगर हम बात करें, मतलब फाइनली ये जितने भी रूल्स रेगुलेशन मैंने आपको बताया, अगर वो कोचिंग सेंटर ब्रीच करता है, अगर उसको फॉलो नहीं करता है तो उसको पेनल्टी फेस करना पड़ेगा। कितना? पहले वाले वॉयलेशन में 25,000 रुपए, दूसरे वाले वॉयलेशन में 1 लाख रुपए, और उसके बाद अगर कोई वॉयलेशन होता है तो उसका रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया जाएगा। तो ये पेनल्टी है। और अब फाइनली क्वेश्चन आपके मन में ये आएगा कि ये कब से लागू होगा, कौन लागू करेगा, क्या है। देखो यहीं पर सारा ट्रिक है। एक्चुअली रूल्स रेगुलेशंस तो बना दिए जाते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं +2 लेवल तक का जो एजुकेशन है 12 तक का, वो बेसिकली जिसकी जिम्मेदारी है, जो ज्यूरिसडिक्शन आता है ना, वो राज्य सरकार और यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट के अंदर में आता है। तो अल्टीमेटली अब यहां पर देखा जाएगा कि सेंटर ने ये जो गाइडलाइंस जारी किया है केंद्र सरकार ने, क्या वो सभी राज्य उसको फॉलो करते हैं कि नहीं, क्या वो वैसे ही उसको इंप्लीमेंट करते हैं कि नहीं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो अपनी तरफ से यहाँ पर ये जो एक फ्रेमवर्क है उसको बनाकर दे दिया है। अब अल्टीमेट जिम्मेदारी राज्यों के ऊपर है कि वो उसको किस तरह से इंप्लीमेंट करते हैं और करते भी हैं कि नहीं है। और जब इंप्लीमेंट होता भी है तो स्पेशली हमारे देश में क्या घुसखोरी बढ़ेगी, क्या यहां पर वो सही से इंप्लीमेंट होगा, यह बहुत बड़ा क्वेश्चन है। आपका क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा दोस्तों। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो इन टर्म्स ऑफ एस्टैब्लिशमेंट हमारे देश का सबसे ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी कौन सा है? इन चारों ऑप्शन में से इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, then you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount on all our courses. I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।